jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में चौकीदार नियुक्ति नियमावली का गजट जारी। राज्यपाल द्वारा गृह विभाग द्वारा चौकीदार संवर्ग की भर्ती, सेवा शर्तों एवं प्रोन्नति से संबंधित नियमावली की स्वीकृति के बाद 7 अप्रैल 2015 को अधिसूचना जारी की गई, लेकिन इस अधिसूचना का गजट सात साल बाद यानी 13 अप्रैल 2022 को जारी किया गया। इस नियमावली को Jharkhand चौकीदार संवर्ग नियमावली 2015 कहा गया है। बता दें, इसमें कहा गया है कि गजट में प्रकाशन की तिथि से यह नियमावली लागू होगा। इस नियमावली के तहत चौकीदारों की नियुक्ति एवं प्रोन्नति की अनुशंसा उपायुक्त की अध्यक्षता वाली कमेटी करेगी। इस कमेटी में वरीय पुलिस अधीक्षक, पुलिस अधीक्षक, जिला के सभी अनुमंडलीय पदाधिकारी, उप विकास आयुक्त सह मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी व उपायुक्त द्वारा मनोनीत अनुसूचित जाति जनजाति के एक पदाधिकारी कमेटी के सदस्य होंगे। सरकारी स्कूलों को निजी हाथों में सौंपने जा रही Hemant सरकार। शिक्षा में सुधार कीजिए वरना सरकारी स्कूलों को सौंप देंगे निजी हाथों में। बता दें, Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का लगातार खराब हो रही शिक्षा व्यवस्था पर बड़ा बयान सामने आया है। बीते दिन बोकारो में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार के शिक्षा मंत्री ने बच्चों की कमतर पढ़ाई लिखाई का स्तर जांचने के बाद शिक्षा विभाग और शिक्षकों को जमकर हड़काया। उन्हें साफ शब्दों में कहा गया कि शिक्षा में सुधार की बहुत गुंजाइश बाकी है। ऐसे में अगर आप सरकारी स्कूलों को बेहतर नहीं बना सकते तो सरकार इन स्कूलों को निजी हाथों में सौंप देगी ताकि बच्चों को सुनहरा भविष्य दे सके। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या सरकार को स्कूलों को निजी हाथों में सौंपना चाहिए या नहीं। अपनी सुझाव अवश्य दे। स्कूल बस में लगी भीषण आग। Ranchi के लालपुर इलाके में बुधवार को एक स्कूल बस में अचानक आग लग गई। इसकी चपेट में आने से कई अन्य वाहन भी जल गए। सुखद संयोग रहा कि बस में बच्चे सवार नहीं थे, वरना दर्दनाक हादसा हो सकता था। जानकारी के अनुसार लालपुर थाना से कुछ ही दूरी पर स्थित गैराज में यह स्कूल बस खड़ी थी। इसमें सवार बच्चे उतर चुके थे। बच्चों को उतारने के बाद यह बस गैराज में खड़ी हुई थी। इस हादसे में बस और एक कार भी जलकर राख हो गई है। बन्ना गुप्ता और सरजू राय में सीधी टक्कर। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने विधायक सरजू राय पर पलटवार करते हुए लीगल नोटिस भेजा है। ट्रेजरी से प्रोत्साहन राशि के मामले में बन्ना गुप्ता के अधिवक्ता संजय मिश्र ने श्री राय को लीगल नोटिस भेजते हुए कहा कि तीन दिनों के अंदर में वे मीडिया में माफीनामा छपवाए, अन्यथा कानूनी प्रक्रिया का सामना करने के लिए तैयार रहे।
इधर श्री राय ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि स्वास्थ्य मंत्री Jharkhand ने अपने एक वकील के माध्यम से मुझे नोटिस भेजा है। नोटिस ईमेल द्वारा 18 अप्रैल को दोपहर दो बजे मेरे Ranchi कार्यालय को मिला। नोटिस की मियाद परसों दोपहर में खत्म हो जाएगी। नोटिस इस लायक नहीं है, इसका जवाब दिया जाए। नोटिस की मियाद खत्म होते ही मंत्री जी मुझ पर मुकदमा करने का साहस करे, मैं मुकदमा की प्रतीक्षा करूंगा। कल से Jharkhand में बारिश की संभावना। Jharkhand के ऊपर एक निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है। इससे कई जिलों में मौसम का मिजाज 21 अप्रैल से बदल सकता है। संताल परगना और मध्य Jharkhand में कहीं कहीं बादल और गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिल सकती है। हालांकि पलामू प्रमंडल में गर्मी का कहर जारी रहेगा और लू भी चलेगी। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार Jharkhand में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बन रहा है। इससे बना एक टर्फ पश्चिम से असम की ओर जा रहा है। इससे 22 अप्रैल तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। गवर्नर रमेश बैस ने वीसी को जेयूटी में बहत्तर कर्मियों की नियुक्ति की जांच का दिया निर्देश। राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस के निर्देश पर राजभवन में जेयूटी में आउटसोर्सिंग से बहत्तर कर्मियों को नियुक्ति करने के मामले की जांच का निर्देश विश्वविद्यालय के कुलपति और रजिस्ट्रार को दिया है। राजभवन के मौखिक निर्देश के बाद विश्वविद्यालय स्तर पर इसकी जांच शुरू की जा रही है। कर्मचारियों की नियुक्ति में गड़बड़ी को लेकर एनएसयूआई के इंद्रजीत सिंह ने विश्वविद्यालय सहित राजभवन व मुख्यमंत्री सचिवालय को लिखित ज्ञापन सौंपा था। अल्पसंख्यक स्कूलों में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू। संत अलोइस मध्य विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए बुधवार को परीक्षा हुई। विद्यालय में शिक्षकों के सात पद के लिए आवेदन मांगे गए थे। विद्यालय में सात शिक्षकों के लिए छब्बीस सौ छियासठ अभ्यर्थियों ने आवेदन जमा किए थे। एक पद के लिए 380 अभ्यर्थियों ने आवेदन जमा किए। बता दें, परीक्षा में लगभग 2000 परीक्षार्थी शामिल हुए। एक पद के लिए लगभग दो सौ पचासी अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। परीक्षा 100 अंकों की हुई। इसमें हिंदी, गणित, अंग्रेजी, विज्ञान व सामाजिक विज्ञान विषय की परीक्षा हुई। परीक्षा में लघु व दीर्घ उत्तरीय दोनों प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे। डायबिटीज समेत कई दवाएं हुई सस्ती। राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण ने डायबिटीज सहित विभिन्न बीमारियों के इलाज में उपयोग होने वाली पंद्रह दवाओं के खुदरा मूल्य की दर निर्धारित कर दी है। इनमें कॉम्बिनेशन की दवाएं शामिल हैं, जिनकी कीमत कंपनियां अपने हिसाब से निर्धारित करती थी। बता दें, दवाओं की कीमत निर्धारण होने से राज्य में डायबिटीज से पीड़ित सैकड़ों मरीजों को इसका लाभ मिलेगा।
पंचायती राज अधिनियम व पेशा के तहत बनेगी सब कमेटी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सामाजिक सुरक्षा के सभी पेंशनधारी लाभुकों के खाते में हर महीने की पाँच तारीख तक पेंशन राशि अनिवार्य रूप से जमा करने के निर्देश दिया है। लाभुकों को इसकी जानकारी एसएमएस से देने के लिए भी कहा। मुख्यमंत्री ने महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा पेशा एक्ट के तहत सभी पंचायतों में सब कमेटी बनाने का भी निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि सब कमेटी में मानकी, मुखिया व प्रधान समेत अन्य परंपरागत नेतृत्वकर्ताओं को शामिल किया जाए। सब कमेटी माह में दो बार बैठक कर ग्रामीणों को जन्म, मृत्यु व जाति प्रमाण पत्र निर्गत करने के लिए आवेदनों के सत्यापन का कार्य करे। समरी लाल का जाति प्रमाण पत्र मामला राजभवन में। कांके विधायक समरी लाल द्वारा गलत जाति प्रमाण पत्र के आधार पर चुनाव जीतने का मामला फ़िलहाल राजभवन में ही है। राज्यपाल रमेश बैस इसकी समीक्षा कर शीघ्र ही चुनाव आयोग के पास राय लेने के लिए भेजेंगे। चुनाव आयोग से राय मिलते ही इस पर राज्यपाल द्वारा निर्णय लिया जाएगा। हालाँकि यह मामला Jharkhand उच्च न्यायालय में भी चल रहा है। इसके लिए राजभवन की नज़र न्यायालय पर भी है। बता दें, Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष द्वारा कांके विधायक समरी लाल का गलत जाति प्रमाण पत्र के आधार पर विधानसभा का सदस्यता समाप्त करने से संबंधित रिपोर्ट राज्यपाल के पास भेजी गई है। चुनाव आयोग ने सीएम Hemant के लीज प्रकरण मामले में मांगा जवाब। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा अपने नाम पर पत्थर खदान का लीज लेने का आरोप लगा है। इस प्रकरण में चुनाव आयुक्त ने सरकार से विस्तृत ब्यौरा मांगा है। इस सिलसिले में चुनाव आयुक्त ने राज्य के मुख्य सचिव को पत्र भेजा है। चुनाव आयुक्त ने यह कार्रवाई राज्यपाल द्वारा अनुशंसित पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के शिकायती पत्र के आधार पर की है। सरकार का जवाब मिलने के बाद चुनाव आयोग द्वारा यह फैसला लिया जाएगा कि मुख्यमंत्री द्वारा लिए गए लीज का मामला ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के दायरे में आता है या नहीं। यह जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा नौ ए में ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के दायरे में आने वाले किसी सदन के सदस्य की सदस्यता समाप्त करने का प्रावधान है। गढ़वा में पंचायत चुनाव को लेकर काफ़ी उत्साह। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर दूसरे दिन रमकंडा प्रखंड कार्यालय में मुखिया और ग्राम पंचायत सदस्य पद के लिए 22 प्रत्याशियों ने निर्वाचित पदाधिकारियों के सामने नामांकन पत्र दाखिल किया। इसमें मुखिया पद के लिए सात प्रत्याशियों ने बलीगढ़ पंचायत से पर्चा दाखिल किया, जिसमें तत्कालीन उप मुखिया भी रहे। गोड्डा में पंचायत चुनाव को लेकर उत्साह। Jharkhand पंचायत चुनाव के लिए पहले चरण की अधिसूचना जारी होने के बाद प्रत्याशियों के उत्साह चरम पर है। यही वजह है कि गोड्डा में दूसरे दिन जमकर नामांकन हुआ। पहले दिन जिला परिषद सदस्य के लिए किसी ने भी पर्चा दाखिल नहीं किया था, लेकिन दूसरे दिन इस पद के लिए कुल तीन लोगों ने नामांकन पत्र भरे, जिसमें गोड्डा से बेबी देवी व शिल्पी कुमारी शामिल हैं।
Jharkhand में दूसरे चरण की अधिसूचना जारी। राज्य में पंचायत चुनाव के दूसरे चरण की अधिसूचना 20 अप्रैल को जारी होगी। इस चरण में 16 जिलों के 50 प्रखंडों की आठ सौ बहत्तर ग्राम पंचायतों में 19 मई को मतदान होना है। बता दें, अधिसूचना के एक दिन बाद 21 अप्रैल से प्रत्याशी अपना नामांकन दाखिल कर सकेंगे। नामांकन की अंतिम तिथि 27 अप्रैल है। छात्रों को हिंसक आक्रामक बना रहा इंटरनेट। शोध के अनुसार रोजमर्रा की चीज़ों के लिए इंटरनेट पर हमारी निर्भरता बढ़ रही है और इसके नकारात्मक परिणाम भी सामने आ रहे हैं। एक नई अध्ययन में पाया गया है कि किशोरों पर इसका विशेष रूप से नकारात्मक प्रभाव पड़ा है। किशोरों में बढ़ते इंटरनेट के उपयोग को प्रतिकूल मानसिक स्वास्थ्य प्रभावों और आत्महत्या की प्रवृत्ति से जोड़ा गया है। बता दें, किशोरों में मानसिक स्वास्थ्य पर इंटरनेट के उपयोग के समय का प्रभाव नाम के एक सर्वेक्षण में 16 से 18 वर्ष की आयु के 28 हज़ार से अधिक हाई स्कूल के छात्रों की जांच की गई थी ताकि इनके प्रभावों को भी समझा जा सके। अधिक स्क्रीन समय यथा औसत इंटरनेट उपयोग दर वाले समूह में औसत से कम इंटरनेट उपयोग वाले समूह की तुलना में खराब व्यक्तित्व स्वास्थ्य, उच्च तनाव स्तर और उदासी और आत्महत्या की भावनाएं थी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.